प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। मैं doctor Snehlata Dornala, associate professor हूँ मेडिकल कॉलेज में। आज मैं आपको पांचवें लेसन पोषण के बारे में बताने जा रही हूँ। पहले आपने जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम में पहला लेसन जो शरीर रचना एवं क्रिया के बारे में जानने हैं, जिसमें सारी शरीर की भिन्न भिन्न क्रियाओं के बारे में आपने पूरी तरह से जानकारी ली है। उसके बाद शरीर को किस तरह से रोगों से रक्षा करने के लिए प्रतिरक्षा प्रणाली के बारे में आपने दूसरा चैप्टर में जाना है। और स्वास्थ्य और हाइजीन के बारे में भी आपने तीसरी चैप्टर में जाना है कि स्वच्छता किस तरह से होनी चाहिए ताकि रोग नहीं होना चाहिए। और फोर्थ चैप्टर में अगर कोई कीटाणु के द्वारा अगर रोग हो जाए, जैसे कि ज्वर, खांस, श्वास, इस तरह से कोई रोग हो तो उसको डॉक्टर से संपर्क करने से पहले ही हम कैसे घरेलू के उपचार कर सकते हैं उसके बारे में भी अपने फोर्थ लेसन में जाना है। अभी आइए आज हम फिफ्थ लेसन जो पोषण के बारे में हम विस्तार रूप में जानेंगे। अधिक से अधिकतर जितने भी जो बीमारी होते हैं वो हम लिए जाने वाले आहार या भोजन से ही भोजन एक कारण होती है। कई लोगों को ये पता नहीं चलता है कि किस तरह के आहार हमें लेना चाहिए, कितनी मात्रा में लेना चाहिए और किस समय में लेना चाहिए। क्या जो हम आहार ले रहे हैं वो भरपूर है कि नहीं है। एक फैमिली में अगर कोई आहार हम बनाते हैं तो वही आहार बच्चों से लेके बूढ़ों तक जितने भी ये परिवार में रहते हैं उन सब के लिए वो सूटेबल है या नहीं है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो आइए आज हम पोषण के बारे में जानेंगे। ये Community Health वर्कर, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के होने के नाते आप लोगों को इस पोषण के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। आहार आहार ही शरीर की स्वास्थ्यता पे निर्भर होती है। ऐसे खाद्य पदार्थ जो कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, शर्करा, वसा, जल आदि से बने हो और जीव जगत द्वारा ग्रहण किए जा सके, उसी को हम आहार या भोजन कहते हैं। ऐसे आहार अगर हम हर दिन लेने से शरीर की वर्ण, मन की प्रसन्नता, जीवन, प्रतिभा, सुख संतोष, शरीर की पुष्टि, बल, मेधा आदि सभी इसी भोजन से ही प्रतिष्ठित होते हैं। आहार के कार्य, मुख्यतः ये आहार तीन क्रियाएँ करते हैं, जैसे कि एक शारीरिक कार्य जिसको हम फिजियोलॉजिकल फंक्शन भी कहते हैं। क्या ये आहार जो है फिजियोलॉजिकली कैसे फंक्शन करता है? जैसे कि यह ऊर्जा को प्रदान करता है और शरीर की कोशिकाओं को, नए नए कोशिकाओं को बनाया जाता है और इसी आहार से रोग, रोगों से लड़ने की शक्ति मिलती है और यही आहार से हमें सारे जितने भी क्रियाएँ हैं उनको नियंत्रित करता है। तो ये सारे फंक्शंस फिजियोलॉजिकल फंक्शंस में आते हैं। इसके अलावा मानसिक कार्य भी करता है, जैसे कि मानसिक कार्य में कोई ऐसा आहार हम लें जिसमें हमारा मन खुश हो जाए, तो उस आहार से हमारा मन प्रसन्नता होने के कारण जितने भी शरीर में जो हार्मोन्स होंगे प्रॉपरली वो सीक्रेट होते हैं और अपना कार्य सही कर देते हैं। जो मनपसंद नहीं रहने वाले आहार अगर हम लेते तो छोटे बच्चों में हम अधिकतर देखने को मिलता है कि तुरंत ही वो उल्टी कर देते हैं या वो अदर साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं। तो मानसिक कार्य को कंट्रोल करना भी आहार का ही एक कर्तव्य है। इसके अलावा एक सामाजिक कार्य के रूप में भी आहार का मुख्य कार्य है, जैसे कि परिवार में अकेले बैठकर खाना या परिवार के साथ सभी मिलकर खाना से भी हमारा मानसिक संतुष्टि मिल जाती है। इसके अलावा हमारे देश में कई तरह के फंक्शन जैसे बच्चों के जन्मदिन हो या कोई और किसी की शादी हो, इस तरह से हो तो जितने लोग हम जानते हैं उन सभी को हम अपने घर बुलाकर साथ में आहार खिलाते हैं या खाते हैं, तो उससे सामाजिक कार्य भी सिद्ध हो जाती है। तो इस तरह से आहार के तीन कार्य हैं, पहला शारीरिक कार्य, दूसरा मानसिक कार्य और तीसरा सामाजिक कार्य। भोजन के पोषक तत्व, जो आहार हम लेते हैं उसमें कई तरह के पोषक तत्व होते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, जल, खनिज पदार्थ, विटामिन्स और रेशा जिसे हम फाइबर कहते हैं। तो आहार निश्चित मात्रा में उपस्थित खाद्य पदार्थों का समूह है जिसमें यह सारे पोषक तत्व रहना बहुत आवश्यक है। हमारे भोजन में अनेक प्रकार के रासायनिक तत्व होते हैं, इसी को हम पोषक तत्व कहलाते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स पहला पोषक तत्व जो ऊर्जा का स्रोत है, ये अनाज जैसे कि गेहूं से मिलती है या चावल से भी आता है। इसके अलावा प्रोटीन जो शरीर में ऊतकों, मांसपेशियों और रक्त जैसे महत्वपूर्ण द्रव्य का निर्माण करता है। ये हर तरह के दाल और फलियों में मिलता है। इसके अलावा वसा, जिसे हम स्नेह तत्व कहते हैं, वे ऊर्जा का स्रोत है तथा वसा में घुलनशील विटामिनों की पूर्ति करना, ये दूध, मक्खन, घी आदि से हमें मिलता है। इसके अलावा रेशा, जिसे हम रेशे, जिसे हम फाइबर कहते हैं, ये मल को निष्कासन में सहायक होती है। तो कई तरह के हरी सब्जियां, फल और आदि में यह रेशे मिलती है। इसके अलावा खनिज पदार्थें जो शारीरिक अंग का सुचारू रूप से संचालन करते हैं और इसके अलावा विटामिन्स जो शरीर के कार्य को सुचारू रूप से चलाना और पोषक पदार्थों के उपयोग में सहायता देते हैं, ये कई तरह के फल और सब्जियों में हमें मिलता है। इसके अलावा आहार में जल की मात्रा भी मिलती है, जैसे शरीर के ऊतकों और कोशिकाओं में पोषक तत्वों को ले जाने में सहायक करता है। हमारे शरीर में 70 परसेंट जल की मात्रा होता है, तो आहार में जल होना भी बहुत ज़रूरी है। जो कार्बोहाइड्रेट्स मैंने कहा है वो ऊर्जा प्रदान करने के अलावा वो अन्य महत्वपूर्ण कार्यों का निष्पादित करते हैं और वे आपके भोजन के बार को बढ़ाता है और भोजन को स्वादिष्ट बनाने में सहायक करता है। जैसे इसमें मीठा होता है, जैसे कि चीनी, शहद, गुड़, ये सारे कार्बोहाइड्रेट्स ही हैं जिसके मेटाबॉलिज्म होने के कारण एनर्जी रिलीज़ होती है, जिसी उसको हम ऊर्जा कहते हैं। यह सारे बाजरा, ज्वार, आलू, शकरकंद, अरबी, इन सभी में होता है। आपने देखा होगा कि उपवास जो हम करते हैं तो उसमें अनाज नहीं खाते हैं, तो वह अनाज जो कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा को जो प्रदान करते हैं, उस समय में हम आलू या शकरकंद को लेते हैं, जो ऊर्जा हमें उस दिन का जो ऊर्जा आलू या शकरकंद के रूप में हमें मिलता है। जो प्रोटीन्स का जो बात हुई है वो नए कोशिकाओं का निर्माण करता है। इसके साथ साथ पुरानी व क्षतिग्रस्त कोशिकाओं का भी स्वास्थ्य बनाने में सहायक करती हैं, घावों को भरने में भी सहायक करता है और रक्त एंजाइम तथा हार्मोन में सृजन के लिए आवश्यक है और ये एनिमल ओरिजिन्स अगर हम देखते हैं तो मांस, अंडा, मुर्गी, दूध, पनीर, दही, इन सभी में हमें पशु स्रोत से मिलता है। इसके अलावा प्लांट सोर्स, वनस्पति स्रोत, ये सभी दालों में, इवन अनाज में, मटर, सोयाबीन, मूंगफली, बादाम, ड्राई फ्रूट्स, इन सारे में प्रोटीन्स अधिक रूप में हमें मिलते हैं, जो गाँवों को भरने में भी सहायक करते हैं। इसके अलावा वसा, जो फैट्स हम कहते हैं, ये मुख्यतः ऊर्जा को प्रदान करते हैं और ये फैट सॉल्युबल विटामिन्स, जो वसा विलय विटामिनों जिसे हम कहते हैं vitamin A, D, E and K, इस इन विटामिन्स के उपयोग में सहायक करता है और अपने शरीर को गर्म रखने के लिए सहायक होता है। तो ठंडे मौसम में अधिक से अधिक वसा लेना चाहिए ताकि हमारा शरीर को गर्म रखने की सहायता करे एंड भोजन को स्वादिष्ट बनाने के लिए भी ये उपयोग है। इसके अलावा वसा संवेदनशील अंगों यथा हृदय, लीवर को सुरक्षा प्रदान करता है। और अगर हम देखते हैं तो एक ग्राम की जो कार्बोहाइड्रेट है वो चार किलो कैलोरीज को रिलीज़ करेगा और एक ग्राम के प्रोटीन को वो भी चार किलो कैलोरीज को रिलीज़ करते हैं। लेकिन ये जो वसा, एक ग्राम की वसा में सात किलो कैलोरीज तक की एनर्जी या ऊर्जा प्रदान होती है। इसके बाद आहार में जो मुख्य से खनिज लवण होते हैं, खनिज लवणों का जो दो मुख्य प्रमुख विशेषताएं हैं, जैसे खनिज लवण ऊर्जा उपलब्ध नहीं कराते हैं, परंतु भोजन को पकाते समय खनिज लवण नष्ट नहीं होते हैं। ये खनिज लवण जैसे कि कैल्शियम, लोहा, आयोडीन एक्सेट्रा ये होते हैं। तो ये जो कैल्शियम खनिज लवण आहार में मुख्य भूमिका निभाती हैं, जैसे ये दूध, पनीर, दही, इन सभी में कैल्शियम अधिकतर मिलता है और यह हड्डियों को वृद्धि और विकास में उपयोग होता है और दांतों को मजबूत करती हैं। इसके अलावा मांसपेशियों को संकुचित करने में उपयोगी है और ये रक्त को क्लॉट होने के लिए हेल्प करता है, सहायक करती है। कैल्शियम के अलावा दूसरा खनिज लवण है जो लोहा। लोहा को हम आयरन भी कहते हैं और आयरन रिच फूड्स जैसे कि हरी पत्तियाँ, पालक और सहजन आप जानते होंगे, सहजन के पत्तियों में भी पालक से भी अधिक से अधिक मात्रा में लोहा मिलती है और ये मुख्यतः रक्त कोशिकाओं को प्रोड्यूस करती हैं, आरबीसी सेल्स को प्रोड्यूस करती हैं। और लोहा के अलावा आयोडीन एक मुख्य खनिज है जो थायराइड के जो फंक्शन है, थायराइड ग्लैंड के जो फंक्शंस को मेंटेन करता है। तो ये हमें आयोडाइज्ड साल्ट के रूप में या समुद्र जीवों में जैसे सी फूड्स हम कहते हैं उनमें भी आयोडीन की मात्रा भरपूर में मिलती है। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, वसा, खनिज लवणों के बाद हम विटामिन के तत्व भी आहार में मिलना चाहिए। अब विटामिन्स दो प्रकार के हैं, एक आ, पानी में घुलने वाले जैसे आ, जिसको हम कहते हैं वाटर सॉल्युबल विटामिन्स, और कुछ होते हैं वसा में घुलनशील होने वाले जिसको हम कहते हैं फैट सॉल्युबल विटामिन्स। तो फैट सॉल्युबल विटामिन्स ये चार हैं जो vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K. और पानी में घुलनशील होने वाले विटामिन्स जैसे कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जिसे हम बी समूह कहते हैं और विटामिन सी। तो ये विटामिन्स भी अधिकतर जो फैट सॉल्युबल विटामिन्स हमें एनिमल ओरिजिन से अधिकतर हमें मिलते हैं, जैसे कॉड लिवर ऑयल या मक्खन इसमें मिलेगा। और वाटर सॉल्युबल विटामिन्स जैसे बी विटामिन अधिकतर अनाज और पल्सेस में मिल जाते हैं। और विटामिन डी की कमी होने से हड्डियों में मजबूती कम हो जाती है और बच्चों में अधिकतर रिकेट्स जैसे डिसीज़ आती हैं। और विटामिन ए की अगर कमी हो तो आंखों में आ, देखने की क्षमता कम हो जाती है। और इसके अलावा विटामिन के की कमी हो तो ब्लड का जो क्लॉट होने की क्षमता कम हो जाती है। इसके अलावा बी कॉम्प्लेक्स अधिकतर नर्वस सिस्टम को, नाड़ी की जो तंत्र है उसको स्ट्रॉन्ग करती हैं। और विटामिन सी जो कमी के कारण बच्चों में अधिकतर स्कर्वी जैसा एक डिसीज़ होती है। और इसके अलावा मसूड़ों से खून निकलना, यह सब विटामिन सी के कमी से होते हैं। आहार में पानी की मात्रा भी होना बहुत ज़रूरी है। यह पानी कितना हमें पीना चाहिए हर रोज़ में और किस तरह के पानी पीना चाहिए। और सुबह उठने के बाद हमें देखने को मिलता है कई तरह के लोग जो चार चार ग्लास उठते ही पी लेते हैं। वो ये कहते हैं कि जब तक हम पानी नहीं पीते हैं तो कब्ज नहीं हट जाता है। लेकिन इस तरह से चार चार पाँच पाँच ग्लास सुबह उठ के नहीं पीना चाहिए। पूरे दिन भर में सात से आठ ग्लास की पानी पीना चाहिए और यह पानी भोजन के साथ साथ पीना चाहिए या नहीं चाहिए, इस तरह से बहुत डाउट्स होते हैं। और यह पानी अधिकतर भोजन के साथ साथ भोजन के साथ साथ पीना चाहिए। भोजन से पहले ना कि भोजन के बाद नहीं पीना चाहिए। यह आपके भोजन को पचाने में सहायक होता है तथा भोजन से प्राप्त होने वाले पोषक तत्वों को शरीर के विभिन्न कोशिकाओं तक पहुँचाने में मदद करती है। पानी अपने शरीर के तापमान को स्थिर बनाए रखने में भी सहायक होता है। पानी आपके शरीर के अपशिष्ट पदार्थों को मूत्र के रूप में शरीर से बाहर निकालने में सहायक होता है। हर व्यक्ति को प्रतिदिन सात से आठ गिलास पानी पीना चाहिए। भोजन की समूह। एक प्लेट में आहार हम लेते हैं तो उसमें हमें ये देखना बहुत ज़रूरी है कि क्या ये जो आहार हम ले रहे हैं वो भरपूर भोजन समूह है या नहीं। यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, वसा, खनिज लवण, विटामिन के तत्व, जल, ये सब की समूह को हम भोजन समूह कहते हैं। और पाँच भोजन समूह प्रणाली जो जिसे हम अनाज एक भोजन समूह के अंतर्गत में है, फल और सब्जियाँ, दूध, अंडा, मांस, वसा, शर्करा, फाइबर, ये सारे भोजन समूह प्रणाली के अंतर्गत में आते हैं। इसकी कॉम्बिनेशन को ही हम संतुलित आहार कहते हैं, जो बैलेंस्ड डाइट हम कहते हैं। हर व्यक्ति हर समय संतुलित आहार लेना बहुत ज़रूरी है। अगर जिस आहार से अपने शरीर की जो कोशिकाएँ बनने लगते हैं या रिपेयर होने लगते हैं, उसी को हम संतुलित आहार कहते हैं। जिस आहार को हम लिए परंतु उससे ना तो हमें ऊर्जा मिलती है, ना कि हमें उससे कोशिकाएँ बनते हैं, तो उसे हम आहार नहीं कहना चाहिए। जो जंक फूड अधिकतर लोग लेते हैं, जो आहार रुचि के लिए ठीक है, पर वो शरीर में जाकर कोई भी कोशिकाओं को बढ़ावा नहीं देता है या शरीर की क्रियाओं को हेल्प नहीं करता है, तो ऐसे आहार को छोड़ना चाहिए और हर वक्त आहार संतुलित आहार ही होना आवश्यक होता है। और इस आहार को कितनी मात्रा में लेना चाहिए और क्या क्या फैक्टर्स इस पे निर्भर हैं, जैसे कि आयु। आयु को देखते हैं तो बच्चों में जो आहार हम लेते हैं, जो अडल्ट में लेते हैं, जो बूढ़ों में लेते हैं, वो अलग अलग तरह के आहार की समूह होगा। समूह तो वही होगा, लेकिन कितना क्वांटिटी में किसको होना चाहिए वो अलग अलग निर्भर होता है। इसके अलावा जो कोई पर्सन घर में सिर्फ खाली बैठे हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, तो उनका जो मात्रा और जो बाहर जाकर जो काम करते हैं उनकी भोजन की मात्रा में अंतरित होती है। तो जो कैलोरीज जिनको जितना चाहिए उतना ही लेना चाहिए। तो कैलोरीज जो हम लेते हैं ये संतुलित आहार में, वो बहुत कैलकुलेटेड होना चाहिए कि हम जो आ, आ, काम हम करते हैं उसके अकॉर्डिंग ही लेना बहुत ज़रूरी है। ये संतुलित आहार अगर पूरी ज़िंदगी में लेते रहेंगे तो रोग हमारे पास नहीं आते हैं। इसके अलावा जो पोषण संबंधी आवश्यकताएं, जन्म के समय जो हमारा शरीर का भार होता है तीन किलो, वही धीरे धीरे वृद्धि होती रहती है सिर्फ आहार के साथ। अच्छा आहार हम लेते हैं तो वृद्धि और विकास बहुत अच्छा होगा। हर कोशिकाएं और हर शरीर की जो तंत्र हैं, क्रियाएं काम करने लगते हैं। तो उसके लिए आहार बहुत ज़रूरी है। अगर वह आहार हम बढ़ते हुए बच्चों को प्रॉपर मात्रा में नहीं देते हैं तो वो कुपोषण बन जाते हैं। कुपोषण के आ, कुपोषण जैसे कि प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन जो कहते हैं, इसके अंतर्गत में बच्चों में जो होने वाले बीमारियों को हम क्वाशियारकर या मिरासमस कहते हैं, या लोह की खनिज कम होने के कारण एनीमिया भी होती है। तो क्वाशियारकर अधिकतर जो है बच्चों में शरीर में सूजन आती है और उनका फेस चंद्रमा जैसी दिखती है और सूजन रहने के कारण उनको खाने में मन नहीं लगता है और पूरी प्रोटीन्स की कमी होती है इसमें। मैरास्मस अगर देखेंगे तो वो शरीर पूरा सूख जाता है, हड्डियाँ और मांसपेशियाँ भी कम हो जाते हैं। कम माने हड्डियाँ सूख जाते हैं, मांसपेशियाँ सूख जाते हैं और मुंह अगर देखते हैं तो मंकी फेस जैसा होता है। और ये दोनों क्वाशियरकर और मिरास्मस, ये प्रोटीन और वसा, ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट्स इनकी कमी के कारण होता है। एनीमिया जो अधिकतर बच्चों में और बड़ों में भी और लेडीज़ में भी देखने को मिलता है, जो आरबीसी की कमी से होता है। इसका मेन कारण आयरन जैसे खनिज लवण की कमी के कारण होता है। तो आहार, संतुलित आहार होने से इन सारे कुपोषण से हम बच सकते हैं। लास्ट में मैं यही कहना चाह रही हूँ कि आहार की विधि विधान कैसी होनी चाहिए, कि आहार मिताहार होना चाहिए, ना तो अधिक ना कम होनी चाहिए, और ये उष्ण होनी चाहिए। उष्ण मतलब सुकोष्ण, जो खाने लायक हो, अधिक ठंडा नहीं होना चाहिए, अधिक गर्म नहीं होना चाहिए, और ताज़ी होनी चाहिए, और पहला किया हुआ भोजन पचना चाहिए, पचने के बाद ही दोबारा लेना चाहिए। आमाशय में भोजन है अभी पचा नहीं है, तुरंत हम नहीं लेना चाहिए कि टाइम हो गया और हमने ले लिया, इस तरह से नहीं होना चाहिए। पहले किया हुआ भोजन पचना बहुत ज़रूरी है। ना तो अधिक जल्दी लेना चाहिए, ना अधिक देर से लेना चाहिए, और हंसते हुए भोजन नहीं करना चाहिए। आहार द्रव्य में मन लगाकर शांत चित्त के साथ भोजन करना चाहिए। भोजन को हमेशा अच्छी तरह चबाकर खाना चाहिए। भोजन सुखासन में बैठकर करना सबसे अच्छा होता है। भोजन करने के बाद गुरु आहार जैसे मिठाई, तला हुआ व्यंजन, चावल आदि कभी भी नहीं खाना चाहिए। भूख लगने पर भी योग्य मात्रा में ही खाना चाहिए। अच्छे पाचन, पोषण और निष्कासन के लिए आवश्यक है कि भोजन नियत समय पर किया जाए। और लास्ट में मैं ये कहना चाह रही हूँ, एक भोजन या आहार के लिए प्रॉवर्ब है कि when diet is wrong medicine is of no use, when diet is correct medicine is of no need. ये सच है और इसी के साथ मैं यह चैप्टर समाप्त कर रही हूँ। धन्यवाद।